तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं कि इसमें क्या है। <clears throat> तो बेसिकली ये एक क्वेश्चन है, तो इसमें ये कह रहे हैं कि अब यहाँ से देखोगे कि acceleration ड्यू टू ग्रेविटी वो है वो एल वन नहीं है, ये जी वन है at a height H by R. मतलब यहाँ से ये, ये जो है वो सरफेस है और सरफेस से जब मैं ऊपर जाऊँगा, इस सरफेस से मैं ऊपर जाऊँगा तो जब मेरा हाइट ये, ये पार्टिकल जब मैं हाइट यहाँ पर आ जाऊँगा और इस हाइट की वैल्यू आर बाई टू हो जाएगी तो वहाँ पर acceleration due to gravity G one है इस पॉइंट ए पर, ठीक है। अब ये कहते हैं from the surface it again G one at the depth D below the surface. मतलब अब नीचे जाओ, यहाँ से कितना नीचे जाओ, डेप्थ डी जाओ, तो यहाँ डेप्थ डी पर यहाँ पर भी जी वन है, ये पॉइंट बी मैं मान लेता हूँ। तो इसका मतलब ये हुआ कि acceleration due to gravity A और acceleration due to gravity B, इन दोनों पे जी की वैल्यू बराबर है, तो डी अपान आर की रेशियो कितनी होगी, तो बराबर है तो बराबर कर दो, एच हाइट पे आर बाई टू ज़्यादा हाइट होता है ना, तो ज़्यादा हाइट होता है तो G R R plus H का whole square is equal to depth का जी और one minus D over R. Simply G ने जी को ख़त्म कर दिया और यहाँ से देखोगे तो आर स्क्वायर और आर प्लस एच, एच की वैल्यू आर बाई टू का स्क्वायर यहाँ से और is equal to R minus D over R ऐसे लिख सकते हैं। और यहाँ से तुम इसको सॉल्व करोगे तो ये, ये थ्री मतलब ये आ जाएगा four R square upon nine R square यहाँ से वैल्यू मिलेगी और इधर मिलेगी one upon D upon R की वैल्यू। तो आर स्क्वायर ने आर स्क्वायर को ख़त्म कर दिया तो डी अपन आर की जो वैल्यू बनेगी one minus four upon nine. Four upon nine मतलब क्या होता है भाई, तो फोर अपन नाइन की जो वैल्यू होती है यहाँ से ये जो वैल्यू मिलेगी तो फोर अपान नाइन, तो फोर अपान नाइन मतलब five by nine is the final solution. तो डी अपान आर की जो वैल्यू है वो फाइव बाई नाइन होगा। This is the final solution. तो आई होप कि आसान सवाल था, आपको समझ में आ गया होगा। तो फाइव बाई नाइन बोले तो हम लोगों का प्यारे बच्चों डी ऑप्शन सही बनता है। Thanks for watching this video.